अब जूते भी होंगे एको फ्रेंडली, खास तरह के खादी कपड़ों क्या है जूते का उपरी हिस्सा, सोल नैश्रल रबर का, एरा जूट का और सिलाई सूती धागे की, किनारों की, बाइंडिंग में बिना क्रोंग वाले चमडे का प्रयोग, प्रस्तित है गुरकपूर न उसनुआ भविष्य देने की फिक्र पूरी दुनिया को है, सरवाधिक प्रदूशर फैराने वाला चमडा उद्योग भी इसका पुवाद नहीं, इस उद्योग की ओर से इसकी पहल भी सुरू हो गई है, वह भी गंगा के किनारे बसे कानपूर सहर से, या वही सहर है जो गं मंद में वहाँ बहुत कुछ हो चुका है और हो रहा है, हाल ही में कानपूर मंदल की समीक्षा के दोरान भी मुख्यमंट्री योगी आरितिनात ने कहा था कि कानपूर में गंगा के किनारे देश का सबसे खूपसूरत रिवर फ्रेंट बनाएंगे, चमडा उद्योग से होन जूते बना रहे हैं, परंपरा गत तोर पर बनने वाले जूतों में क्रोम युक्त चमडा और सिंथेटिक का प्रियोग होता है, चमडे में मिक्स क्रोम ही प्रदूशन की मुख्य वज़य होती है, इको फ्रेंडली जूते में उपर का पूरा हिस्सा खादी के खास तरह के क पोल केरल के कार्क मिक्स रवर का है, तो पंजो और एडियो को आराम देने वाला सुख तला लेटेक्स फोम का जूते के पिछले हिस्से को सक्त बनाने के लिए जूट का प्रियोग किया गया है, सिलाई नायलॉन की चगहा खास तरह के बने मजबूत सूती धागों की है, य इसके ऊपर जो छपा है उसके लिए भी प्राकितिक स्याहि का प्रियोग किया जा रहा है, विदेसों में इनको खूब पसंद भी किया जा रहा है। इन में बने जूटों का निर्यात अमेरिका, जर्मनी, स्पेइन, आस्ट्रीलिया, दक्षिर अमेरिका और दक्षिर कोरिया आदी देशों में होता है। यह पूछने पर कि यह खयाल आपको कैसे आया। बकौल, राजिन, जलान, करोना की कारण वैश्वे कस्तर पर बहुत कुछ बदला है। बदलाओ की यह प्रक्रियास जानी है। करोना का संक्रमल खत्म हो जाने के बाद भी बहुत कुछ बदल जाएगा। लोग स्वस्त और पर्यवरण के प्रति जागरुक हुए हैं। ऐसे में मुझे लगा की भविश्य तिकाओ और एको फ्रेंडली चीजों का ही होगा। लिहाजा पूरी तरह एको फ्रेंडली हास से बुने खादी के कपड़ों के बेज बनाकर जूते बनाने की सोची। लकनव आकर अपर मुख्य सची सूक्ष में लगू मद्यमुद्योग और खादी इवमुग्रा मुद्योग नौनीत शहगल से संपर्क किया तो उन्होंने ना कीवल मुझे पोच्छ साहर किया बलकि हर संभव मदद का भरोसा भी दिया। आज आप जो एको फ्रेंडली जूता देख रहे हैं वह उन्हीं के द्वारा बहुत कम समय में खादी का कपड़ा उपलब्द कराय जाने से संभव हो सका है। और फिर सलसरा सुरू हो गया। राजियन दुजालान को उमीद है कि आने वाले समय में खादी से बनी जूतों को रास्ट्रिय और अंतरास्ट्रिय पर एक अलग पहचान मिलेगी।